Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि अगर आपकी एड़ियों में या फिर तलवों में बहुत दर्द होता है तो उस दर्द से आप 6 या 7 घंटे के अंदर आराम पा लेंगी। हम आज आपको बताने जा रहे हैं इसमें एक्यूप्रेशर पॉइंट विद ट्रीटमेंट कि ये इसका ट्रीटमेंट कौन सा है और इसमें एक्यूप्रेशर पॉइंट कौन से प्रेस करने हैं। जब आप इनके एक्यूप्रेशर पॉइंट प्रेस करेंगे तो आपको रिलीफ उसी टाइम दिखेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पूरा इलाज, पूरा असर उसका मिल सके तो आप 6 या 7 घंटे के अंदर आपको उसका पूरा असर मिल जाएगा। सबसे पहले जानते हैं कि ये इसके होने के कारण क्या है। तो कभी-कभी मोटापा, शुगर होने के कारण भी ये Heel pain या तलवों में दर्द होता है। लेकिन अगर ये दोनों ही कारण नहीं है, या नहीं, ना ही आपको डायबिटिक की प्रॉब्लम है, ना ही मोटापे की प्रॉब्लम है, तो बॉडी में कैल्शियम की ज़्यादा मात्रा होने से और बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से ये चीज़ बॉडी में होती है, यानी तलवों और एड़ियों में दर्द होता है। कुछ लोगों के सुबह उठते ही यहाँ एड़ियों में, हील में pain होता है। वो एक ऐसी चुभन या फिर सुई की जैसी चुभन में फील होता है। 3 या 4 मिनट जब वो अपनी ही जगह पे खड़े रहते हैं तो वो आसानी से चल पाते हैं, यानी वो दर्द दूर हो जाता है। लेकिन अगर लंबा टाइम तक ऐसे ही रहे, यानी कि आप जब सुबह उठते हैं 3-4 मिनट रुकते हैं फिर दर्द ठीक होता है, अगर आप उसका कोई इलाज नहीं करते तो वो दर्द ठीक होना बंद हो जाता है, यानी 3-4 मिनट के बाद भी वो ठीक नहीं होता, वो एड़ियों का दर्द वैसे का वैसे, चुभन वैसे की वैसे ही रह जाती है। ये कभी-कभी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन बेटर न होने के कारण या फिर हाथ पैरों के सुन्न होने के कारण भी होता है। लेकिन हाथ पैरों का सुन्न होना हो या फिर इस, अ, एड़ियों में दर्द हो, ये कैल्शियम के कारण, हमारी बॉडी में कैल्शियम की अधिकता के कारण ही होता है। तो अब हम जानते हैं इसका इलाज कि इसका इलाज कैसे करना है, कैसे हम अपने ब्लड के सर्कुलेशन को ठीक कर सकते हैं। अगर आप बी ट्वेल्व की कमी को पूरा करना चाहते हैं तो बी ट्वेल्व की कमी को कैसे बड़े ही आसान तरीके से पूरा किया जा सकता है, उसका लिंक, अ, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब बात करते हैं कि इसमें कौन सा ट्रीटमेंट फॉलो करना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने ब्लड के सर्कुलेशन को बेटर करने के लिए और जो एड़ियों में और तलवों में ऐंठन आ चुकी है उसको दूर करने के लिए रोज़ाना आप आधा चम्मच अश्वगंधा पाउडर को एक गिलास दूध में डाल कर लीजिए। ये न केवल दर्द और स्वेलिंग को दूर करता है बल्कि ये कमर दर्द हो या फिर किसी भी टाइप का बॉडी में दर्द हो उसको दूर करने की ताकत रखता है ये अश्वगंधा।
अब जानते हैं इसके एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के बारे में। फर्स्ट एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको हील दिखाई जा दे रही है, फर्स्ट नंबर मेंशन है वहाँ पर। हील जहाँ एंड होती है वहाँ से तीन फिंगर छोड़कर एक डॉट है रेड कलर का, वहाँ आपने प्रेस करना है। अगर आपके अभी पेन हो रहा है तो आप अभी प्रेस कीजिए और रिलीफ आपको हैंड टू हैंड मिल जाएगा। ये एक ऐसा एक्यूप्रेशर पॉइंट है, जब आप दबाएंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ दर्द हो रहा है। आप यहाँ तीन से चार मिनट दबाइए। अब आपको सेकंड पॉइंट मेंशन किया गया है जहाँ की एंकल, यानी कि जहाँ हम आ, ये कह सकते हैं पायल पहनते हैं, तो वो जगह जो होती है, जो वहाँ एंकल बनी हुई है, हमारी हड्डी है, उसके पास जो आपको रेड बटन की तरह प्रेस करना है उस जगह पर जहाँ पर आपको रेड डॉट दिखाया जा रहा है, इस जगह पर प्रेस करने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। ये तो दो हैं एक्यूप्रेशर पॉइंट्स। अब तीसरा जो मैंने एरो ब्लैक कलर की लगाई है, यानी कि मैंने नी से लेकर फुट तक की एरो लगाई है, वो भी नीचे की तरफ। यहाँ पर आपको बहुत ही हल्के हाथों से ऑयल की मसाज करनी है। मैं ये कह दूं कि ऑयल की मसाज नहीं, आपको ऑयल लगाना है दस मिनट। दस मिनट रेगुलर आपको सिर्फ ऑयल लगाना है, मसाज नहीं करनी, बाकी काम वो ऑयल कर देगा। आपने ऑयल कौन सा लेना है, आप चाहें तो सरसों के तेल में अजवाइन को मिक्स करके ले लीजिए, आप चाहें तो तिल का तेल यूज़ कर लीजिए। इन दोनों में से कोई भी तेल ले सकते हैं, इसके एक्स्ट्रा कोई और तेल नहीं लेना। आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया कि जिनके भी तलवों में या फिर पैरों में सुबह उठते ही या फिर रोज़ाना ऐसे ही पूरा दिन तलवों में या पैरों में दर्द होता है तो वो इस दर्द से कैसे निजात पा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं हम नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।